हम जब बड़े हो जाते हैं उम्र में या रुतबे में, तो अपने छोड़े हुए घर की बहुत याद आती है, उस घर की जहां हमने अपना बचपन गुजारा होता है। अभिनेता Anupam Kher ने लिखा है कि उस दिन मेरे दोस्त सनी देओल के बेटे करण की शादी में कुछ जल्दी पहुंच गया तो धर्म जी यानी धर्मेंद्र के साथ वक्त गुजारने का मौका मिला। धर्म जी अपनी लिखी हुई नज्म की कुछ लाइनें गुनगुना रहे थे जो मेरे और राज बब्बर जी के दिलों की गहराई को छू रही थी। मेरे बहुत कहने पर वो ये नब्ज रिकॉर्ड करने को राजी हुए। आप भी सुनिए, आपको भी अपना माजी, अपना बचपन, अपना घर और अपनी माँ बहुत याद आएगी। अभिनेता Anupam Kher के इसने इस वीडियो को अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है।
जी धर्म जी, आपने बहुत अच्छा कुछ सुना रहे थे।
मैं अपने कमरे में गुमसुम तन्हा उदास बैठा था।
हाँ, वाह।
देख उदास मुझे बेचैन सोच मेरी ले गई मुझे मेरे गांव की गलियों में।
हम्म, वाह।
फिर आया झोंका जो बिछड़ी यादों का,
फिर आया झोंका जो बिछड़ी यादों का,
उड़ता जर्रा जर्रा मेरी धरती का, सूरते माँ मेरे सामने आ खड़ा।
हाँ हाँ हाँ, क्या बच्चे, क्या बात है,
लर्जा तारी हो गया, चुप थी माँ, मैं खामोश था।
वाह।
लम्हा ये जानलेवा था, अचानक माँ मिल गई। दम घुट रहा था खामोशी का।
वाह।
सुबकती ममता ने फिर चुप्पी तोड़ी, अब और ना तड़पा, आ मेरे बच्चे आ मेरे गले लग जा।
वाह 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 वाह, क्या बात,
और मैं बिलखता किसी बच्चे की तरह माँ मेरी माँ कहकर माँ से जा लिपटा।
बहुत अच्छी,
माँ की नरम गोद में नींद सी आने लगी। माँ ने सर सहलाते हुए कहा, वो देख धर्म गांव के बच्चे बूढ़े सब हैं खड़े तुझसे मिलने के लिए, जा उनसे मिला।
वाह, क्या बात,
मैं चला गया। फिर गिले शिकवे जज्बात भरे होने लगे, तो आए नहीं यार, तो कहना कई तो इंतजार करते ही चले गए। फिर गिले शिकवे जज्बात भरे होने लगे, नम हो गई आंखें मेरी, आंसू उनके भी बह निकले।
वाह।
और फिर स्कूल जाते बच्चों में खुद को देख लिया,
क्या बात,
रहा न गया, आवाज दी धर्म, और धर्म दौड़ता हुआ मेरे पास आ गया।
क्या बात,
उठा लिया बाहों में, भींच लिया सीने से, लिपटते ही गले वो रो दिया।
वाह वाह,
कहाँ चले गए थे, क्यों चले गए थे, अब छोड़ के ना जाना मुझे।
बहुत खूब,
डबडबाई आंखों में फिर पिघलते पिघलते सब कुछ पिघल गया। मैं अपने कमरे में गुमसुम तन्हा उदास बैठा था। तन्हाई आंसू पोंछ रही थी, तन्हाई आंसू पोंछ रही थी, कहते हुए भूल जा धर्म, तेरा वो मासूम माजी अब कभी लौट के ना आएगा।
बहुत अच्छा। तन्हाई आंसू नहीं आए। वाह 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 धर्म जी, that's amazing.
बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे।
Thank you, thank you for sharing this.
It's a masterpiece.